मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। आज मैं लेके आई हूँ पनीर lababdar की रेसिपी। तो चलिए देखें कैसे बनता है ये। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में मैंने एक चम्मच तेल डाल लिया है और एक चम्मच के करीब ही इसमें हम बटर डालेंगे। बटर से काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। बटर जब पिघल जाए तब इसमें हम थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। अब इसमें हम एक तेज जीरा डाल लेते हैं। जीरा के साथ ही इसमें अब हम एक तेज़पत्ता, दो हरी इलायची डाल रही हूँ मैं, एक दालचीनी का टुकड़ा है और चार से पाँच लौंग लिए हैं, इसे डाल देते हैं। साथ ही इसमें अब हम, मैंने यहाँ पे लहसुन की कलियाँ ली हैं। लहसुन ये आठ से दस लहसुन होंगे, इसे ले लिया है। और अदरक का एक इंच टुकड़ा था, इसे काट लिया है, इसे डाल लेंगे। एक दो बार चला लेते हैं। फिर इसमें मैंने बारीक तो नहीं, रफली ही काट लिया है प्याज को, पर थोड़ा छोटे टुकड़ों में काटा है, इसे डाल लेंगे। एक एक प्याज था फ्रेंड्स और उसे बारीक काट लिया है मैंने। प्याज को हल्का ब्राउन होने देते हैं। उसके बाद इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे, तो इसे भूनने देते हैं थोड़ी देर के लिए। लीजिए, प्याज हमारा हल्का गोल्डन कलर का हो चुका है। अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर मैंने मीडियम साइज़ के तीन टमाटर लिए थे, उसे लिया है, उसे भी डाल के इसमें मिक्स कर लेते हैं। अब सभी चीज़ों को हमें सॉफ्ट करना है, तो थोड़ा सा इसमें हम पहले मगज़ डाल लेते हैं। यहाँ मैंने वन टीस्पून के करीब मगज़ डाला है और आठ से दस काजू लिया है मैंने, तो काजू भी डाल लेंगे। इससे हमारी ग्रेवी बहुत ही स्मूथ बनेगी। सभी चीज़ों को अब हमें अच्छे से पका लेना है। ये अच्छे से पक जाए इसके लिए इसमें हम थोड़ा सा हाफ टी स्पून के करीब नमक ऐड करेंगे ताकि सब सब्जियाँ हमारी गल जाए। एक दो बार चला लेने के बाद इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि ये अच्छे से पक सके। तो इसे ढक देते हैं। ढक कर अब तीन से चार मिनट पकने देते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गए हैं। सब्जियाँ हमारी देखिए गल चुकी हैं, ये अच्छे से पक चुका है।
अब इसे हमें निकाल के ठंडा करके इसका, इसकी प्यूरी तैयार कर लेनी है। तो इसे साइड करके हम इसकी प्यूरी तैयार कर लेंगे। अब इसी कढ़ाई में हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं आज इसमें थोड़ा सा घी और बटर मिक्स करके बनाऊँगी। तो करीबन एक चम्मच आप इसमें घी डाल लें। आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने आज इसमें घी डाला है। घी के साथ ही इसमें मैं हाफ़ टी स्पून के करीब ही बटर ऐड कर दूँगी। दोनों को मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर पहले डालने से ना इसमें बहुत अच्छा सा कलर आता है हमारी सब्ज़ी में, ग्रेवी में। तो आप कोशिश करें कि पहले ही डालें। इसे एक बार भून लेते हैं और जो हमने ग्रेवी तैयार की है ना, उसे इसमें ऐड कर लेना है। तो सारी ग्रेवी हम निकाल कर इसमें डाल लेंगे। उसके बाद जो भी ग्रेवी इसमें जार में लगा होगा ना, उसमें थोड़ा सा पानी डाल के आप इसमें डाल लें। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देना। मैंने पानी डाल दिया है इसमें थोड़ी सी ग्रेवी के साथ जो लगा हुआ था ना जार में, उससे, उसके साथ। अब इसे हमें तीन से चार मिनट तक भूनना है। मीडियम लो फ्लेम पे इसे हम पकने देंगे थोड़ी देर, ताकि ये अच्छे से इसका जो भी कच्चापन होगा ना वो ख़त्म हो जाए। तो फ्रेंड्स देखिए, जितना भी पानी था उसमें वो भून चुक सूख चुका है और मसाला भी हमारा भून गया है प्याज वाला। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो मसाले ऐड करने के लिए सबसे पहले इसमें अब हल्दी डालेंगे। वन टीस्पून हल्दी ऐड करेंगे। हल्दी के साथ ही इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर मैंने पहले भी डाला था, तो फिर हम थोड़ा ही यूज़ करेंगे, हाफ टी स्पून के करीब। उसी के साथ इसमें अब हम जीरा धनिया का मिक्स पाउडर डालेंगे। तो ये जीरा धनिया का मिक्स पाउडर है, करीबन वन टीस्पून मैं डाल रही हूँ। साथ ही इसमें नमक डालेंगे। नमक मैंने प्याज को भूनते समय भी डाला था, तो हाफ टी स्पून ही डालूँगी, क्योंकि हाफ टी स्पून उस पर डाल दिया है। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। इस तरह से अब हमें इसे एक दो मिनट भून लेना है और ताकि मसाला हमारा भून सके। तो फ्रेंड्स मसाला भी भून गया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। जितनी ग्रेवी आपको रखनी है उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल लें। तो इस तरह से पानी डाल करके ग्रेवी तैयार कर लेंगे। जितना भी आपको ग्रेवी रखना है ना उस हिसाब से आप पानी डालें इसमें। अब इसमें हम, ये मैंने पनीर को ग्रेट करके रखा हुआ है, इसमें थोड़ा ही हम डालेंगे और थोड़ा बचा के रखेंगे गार्निशिंग के लिए। और साथ ही इसमें मैंने पनीर के टुकड़े को काट लिया है, ट्रायंगल में या फिर स्क्वायर, आपको जो भी शेप पसंद हो इस हिसाब से आप काट के इसमें डाल लें। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
अब इसे दो से तीन मिनट पकने देंगे हम। तो ढक के इसे हम दो से तीन मिनट तक पकने देते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। सब्ज़ी हमारी एकदम बनकर तैयार है। अब क्या करेंगे, इसमें हम एक बार अच्छे से इसे मिला लेते हैं। फिर इसमें थोड़ा सा ना चीनी डालेंगे। चीनी से जो है ना हमारा ये सब्ज़ी की जो ग्रेवी है उसका टेस्ट और अच्छे से निखर कर आएगा। और साथ में ही इसमें हम मलाई ऐड करेंगे, क्योंकि ये पनीर lababdar बन रहा है, इसमें मलाई बहुत ज़रूरी है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ग्रेवी जो है ना हमारी एकदम स्मूथ लगती है। तो मलाई दो चम्मच मैंने इसमें ऐड कर लिया है। मिक्स कर लेते हैं अच्छे से चीनी और मलाई को। अब इसमें हम थोड़ा सा हाफ टी स्पून के करीब गरम मसाला ऐड करेंगे और थोड़ा सा ही इसमें अब हम कसूरी मेथी भी हाथ से मसल कर ऐड कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये पनीर lababdar बहुत ही अच्छे बन के तैयार होते हैं। हम अक्सर रेस्टोरेंट में जाते हैं ना तो इसे ऑर्डर करते हैं। तो इस तरह से आप एक बार कसूरी मेथी को हाथ से मसल कर इसमें डाल लें और सभी को मिक्स कर लें। पनीर lababdar फ्रेंड्स नान, कुलचा या फिर तंदूरी रोटी के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो अगर मैं आपको गार्लिक नान की रेसिपी देखनी है ना तो आप, मैं आई बटन में डाल दूँगी, आप देख लीजिएगा, उसके साथ इसे बनाइए और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। तो हमारी ग्रेवी बनकर एकदम तैयार है। मैं गैस ऑफ कर लेती हूँ, आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ आपको। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी पनीर lababdar बनकर एकदम तैयार है। तो फ्रेंड्स, इसे आप इंजॉय किसी चीज़, नान रोटी किसी के साथ भी कर सकते हैं। तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें और मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.